मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आज हरियाणा दौरा। सुबह 9 बजे लखनऊ से हरियाणा के लिए रवाना होंगे। सीएम योगी हरियाणा के पंचकुला, अंबाला, जींद और सोनीपत में जनसभा करेंगे। सुबह 11 बजे पंचकुला में करेंगे जनसभा। दोपहर 12:15 पर अंबाला में करेंगे रैली। दोपहर 1:50 पर जींद में जनसभा को करेंगे संबोधित। वहीं दोपहर 3:30 पर सोनीपत में वो जनसभा करेंगे। सीएम योगी 13 अक्टूबर को महाराष्ट्र के दौरे पर रहेंगे। मुख्यमंत्री लातूर, सोलापुर सिटी और यावतमल दौरे पर रहेंगे। इस दिन वो सोलापुर में रात्रि विश्राम भी करेंगे। योगी 14 अक्टूबर को महाराष्ट्र के सोलापुर, सांगली, बीड़ और औरंगाबाद में प्रचार की कमान संभालेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से C40 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन को संबोधित करेंगे। विदेश मंत्रालय द्वारा डेनमार्क दौरे की इजाजत नहीं दी गई थी। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत का आज गाजियाबाद दौरा। मुख्यमंत्री 12 बजे पहुंचेंगे हिंडन एयरपोर्ट। गाजियाबाद से हिंडन पिथौरागढ़ हिंडन हवाई सेवा का करेंगे शुभारंभ। हिंडन से पिथौरागढ़ का किराया 2270 रुपये और पिथौरागढ़ से हिंडन का किराया 2470 रुपये होगा। जो ये विमान सेवा हर दिन मिलेगी, ये 9 सीटों वाला विमान होगा। राज्यपाल का आज आगरा में दूसरा दिन। आनंदीबेन पटेल कई कार्यक्रमों में करेंगी शिरकत। 3 दिवसीय आगरा दौरे पर हैं राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। आगरा किले की नक्काशी को बारीकी से निहारा। बाबा शेख सलीम चिश्ती की मजार पर मत्था टेका। वहीं झांसी में कानून मंत्री ब्रजेश पाठक का बयान। पुष्पेंद्र यादव एनकाउंटर मामले पर दिया बयान। पुष्पेंद्र एनकाउंटर की जांच कराई जा रही है। मजिस्ट्रेटी जांच के बाद के भी आदेश दिए गए हैं। जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। समाजवादी पार्टी इसे राजनीतिक रंग दे रही है। झांसी में अखिलेश यादव ने सरकार पर निशाना साधा। पुष्पेंद्र यादव एनकाउंटर को लेकर बोला हमला। झांसी पुलिस ने पुष्पेंद्र को मार डाला। पूरे प्रदेश में अराजकता का माहौल है, गरीबों को न्याय नहीं मिल रहा है। वहीं बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने किया ट्वीट। ट्वीट कर यूपी सरकार पर साधा निशाना। लखनऊ में अपराधियों के हौसले बुलंद, फर्जी एनकाउंटर से जनता में रोष। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी का मिशन यूपी। 14 से 16 अक्टूबर तक प्रियंका का लखनऊ दौरा। पार्टी के पदाधिकारियों के कामों को परखेंगी। 14 अक्टूबर को प्रियंका गांधी आ सकती हैं रायबरेली। प्रियंका गांधी के साथ सोनिया गांधी भी आ सकती हैं। एनजीटी कोर्ट कमिश्नर का मथुरा दौरा। गोवर्धन में अधिकारियों के साथ की बैठक। कोर्ट के आदेशों के पालन को लेकर की चर्चा। कोर्ट कमिश्नर ने श्रद्धालुओं से भी की चर्चा।
उत्तर प्रदेश राजस्व महासंघ के आह्वान पर लेखपाल, कानूनगो और तहसीलदार संघ ने लामबंद होकर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया। चकबंदी विभाग के कर्मियों को राजस्व विभाग में विलय किए जाने के विरोध में धरना प्रदर्शन किया। उन्होंने कहा कि विलय से हमारे प्रमोशन में रुकावट होगी तो वेतन विसंगतियां भी हावी होंगी। कुशीनगर के सिकटिया गांव में अज्ञात बदमाशों ने पत्रकार की गला रेतकर निर्मम हत्या कर दी। आनन फानन में पुलिस के आला अधिकारियों ने घटनास्थल का दौरा किया। बताया जा रहा है कि मृतक राधेश्याम शर्मा का गांव के कुछ लोगों से जमीन को लेकर विवाद चल रहा था। वहीं श्रावस्ती में तेज रफ्तार बाइक का कहर देखने को मिला। हादसे में एक बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई और दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया। गंभीर हालत में जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने घटनास्थल का दौरा किया और शव को पोस्टमार्टम के लिए संयुक्त जिला अस्पताल भेज दिया। सिरसिया थाना क्षेत्र के कलकलवा मोड़ का मामला। पंचायत चुनाव का दूसरा चरण आज। दूसरे चरण में 12 जिलों के 31 विकास खंडों में होगा मतदान। सुरक्षा के किए गए पुख्ता इंतजाम।
घंटी का बटन दबाइए और हिन्दी ख़बर से जुड़ जाइए।